Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज वीडियो में मैं शेयर करूंगी कुछ फूलों वाले पौधे जिन्हें हम बल्ब से ग्रो कर सकते हैं। इन सारे पौधों को गर्मियों में लगाया जाता है। ये सभी बल्ब हमें बहुत कम प्राइस में नर्सरी में ऑनलाइन ईज़िली मिल जाते हैं। तो एक बल्ब भी अगर आप लगा लें तो उनसे मल्टीपल होकर ढेरों पौधे तैयार हो जाते हैं। अभी इनका ग्रोइंग टाइम है। अभी अगर लगा ले तो एक या दो वीक में इनमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है और बहुत जल्दी ही पौधों में फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। सबसे पहले ये रेन लिली के प्लांट हैं जिनको हम बल्ब से इजीली ग्रो कर सकते हैं। ये परमानेंट flowering Plants है, कई कलर और स्पेसीज में आते हैं। वाइट, पिंक, येलो कलर के बहुत ही प्यारे प्यारे फूल आते हैं। इनके छोटे छोटे बल्ब होते हैं और एक बार इन्हें लगा लेते हैं तो फिर ये खुद ही ढेरों नए पौधे तैयार कर लेते हैं। फिर हम इन्हें सेपरेट करके कई सारे प्लांट तैयार कर लेते हैं बिल्कुल फ्री में। जैसे ही मई जून का बारिश का मौसम शुरू होता है, ये पौधे फ्लावरिंग स्टार्ट कर देते हैं। रेन लिली के बल्ब पाँच से दस रुपये के हिसाब से मिल जाते हैं नर्सरी में या ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। तो अभी बिल्कुल सही समय है, इन्हें आप ज़रूर लगा लें। नेक्स्ट प्लांट है स्पाइडर लिली। ये भी काफ़ी खूबसूरत flowering Plants है जिसे बल्ब से उगाया जाता है। इसके फूल स्पाइडर की तरह फैले रहते हैं, इसलिए इसे स्पाइडर लिली कहते हैं। ये बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। स्पाइडर लिली के बल्ब बहुत ही कम कीमत में बीस पच्चीस रुपये में मिल जाते हैं। इसे लगाने के लिए जो पॉट लें ज़्यादा गहरा नहीं हो, क्योंकि इसकी जड़ें ज़्यादा डीप नहीं जाती। पॉट चौड़े मुँह वाला लें, सॉइल मिक्स वेल ड्रेन रखें और मिट्टी मॉइस्ट रखें। इसकी पत्तियां चौड़ी लंबी होती हैं, प्लांट काफ़ी जगह लेता है और तेज़ी से फैलता है। इसकी एक लंबी स्पाइक निकलती है, इसके ऊपर कई सारे फूल आते हैं जो बारी बारी से खिलते हैं, बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। तो इसे भी आप ज़रूर लगा लें। ये खूबसूरत से फूल कैना लिली के हैं। इनके बल्ब समर बल्ब होते हैं, इनको आप अभी लगा सकते हैं। कैना लिली के पत्तियां काफ़ी बड़ी होती हैं और फूलों का रंग वाइट, मरून, येलो, रेड बहुत ही खूबसूरत होते हैं। इनके फूल बड़े साइज़ में काफ़ी अट्रैक्टिव होते हैं। कैना लिली के प्लांट सेल्फ जर्मिनेट और मल्टीप्लाई होते रहते हैं। एक प्लांट से ढेरों प्लांट तैयार हो जाते हैं। नेक्स्ट प्लांट है फुटबॉल लिली, जिसे आप बल्ब से ग्रो कर सकते हैं। इसके फ्लावर्स काफ़ी बड़े होते हैं और बहुत ही खूबसूरत होता है। इसको भी आप इस समर सीज़न में ग्रो कर सकते हैं बल्ब से। ये फूल जब खिलते हैं तो फुटबॉल की तरह गोल दिखते हैं। ये कई सुंदर सुंदर कलर में मिलते हैं। ये रेड कलर बहुत ही प्यारा लगता है। इसके बल्ब तीस पैंतीस रुपये में मिल जाते हैं। जब इनके फूल खिलते हैं तो ये कई दिनों तक खिले हुए बने रहते हैं। फूल जल्दी मुरझाते नहीं हैं। बहुत ही खूबसूरत फूलों वाला पौधा है फुटबॉल लिली, इसे भी आप ज़रूर लगाएं। ये है एमेरिलिस लिली के प्लांट, जिसे बल्ब या ट्यूबर से ग्रो किया जाता है। ये पेरेनियल बल्ब प्लांट हैं। इनके फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरत कई कलर में आते हैं। White, red, orange, yellow flowers की ब्लूमिंग होती है। फूल बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और साइज में भी काफ़ी बड़े होते हैं। कई दिनों तक ये फूल मुरझाते भी नहीं हैं, लगातार फ्लावरिंग होती है। इसे पॉट या क्यारी दोनों में ही इजली ग्रो कर सकते हैं। इसमें लंबी स्टॉक के ऊपर फ्लावर्स आते हैं।
अभी आप इनके बल्ब को इजली ग्रो कर सकते हैं। मल्टीप्लाई भी ये होते रहते हैं। एक बार इनके बल्ब को लगा लें तो ये सालों साल हमारे गार्डन में बने रहते हैं। तो अगर आप फूलों के शौकीन हैं तो एमरिस लिली को ज़रूर लगाएँ। सबसे ग्रो होने वाला नेक्स्ट प्लांट है रजनीगंधा। रजनीगंधा के खूबसूरत सफ़ेद फूलों से इतनी सुगंध आती है जिसके कारण इसे बहुत पसंद किया जाता है। इसकी खुशबू आसपास के वातावरण में दूर तक फैल जाती है और सारा तनाव दूर कर देती है। रजनीगंधा के बल्ब को वेल ड्रेन मिट्टी में लगाएँ और नमी बनाए रखें। यह फुल सन लविंग प्लांट है, छः से सात घंटे की धूप में रखें। इसके खूबसूरत फूलों को बुके, गजरा और शादी समारोह में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। तो ऐसे सुंदर और सुगंधित फूल आपके गार्डन में होने ही चाहिए। इसे भी आप बल्ब से अवश्य ग्रो कर लें। नेक्स्ट प्लांट है डे लिली का, इसे भी बल्ब से उगाया जा सकता है। इसके फूल कई कलर में आते हैं। इसमें लंबी स्पाइक होती है, उसके ऊपर कम से कम 10 से 15 फूल बारी बारी से खिलते हैं और जब खिलते हैं तो बेहद खूबसूरत दिखते हैं। अगर इसकी एक बल्ब को लगा लें तो मल्टीप्लाई होकर ढेरों नए पौधे तैयार कर देते हैं। डे लिली फुल सनलाइट पसंद करने वाला पौधा है। इसकी मिट्टी वेल ड्रेन रखें और मिट्टी हमेशा मॉइस्ट बनाए रखें। बहुत ही प्यारा प्लांट है, तो डे लिली को भी इस समर अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। ये सुंदर रंग बिरंगी पत्तियों वाला पौधा है कैलेडियम का। इन्हें भी बल्ब से ग्रो किया जाता है, परंतु इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है। इसकी पत्तियां ही फूलों से ज़्यादा खूबसूरत होती है। इनके होते फूलों की कमी बिल्कुल भी नहीं होती है। गर्मियों में इनको बल्ब से उगाया जाता है। इसे well drained fertile rich soil में लगा सकते हैं और ये सेल्फ मल्टीप्लाई भी होते रहते हैं। तो ये थे कुछ पौधे जो बल्ब से इजली ग्रो हो जाते हैं और एक बार आप इनके बल्ब को लगा देते हैं तो ये सालों साल बने रहते हैं और मल्टीप्लाई होकर हज़ारों नए पौधे तैयार कर देते हैं और गर्मियों में ढेरों फूल देते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही गार्डनिंग संबंधी न्यू वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends watching the video. Take care and stay happy.